हेलो एवरीवन, मैं हूं Diksha और एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल Diksha's_perfect_plate में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ breakfast recipe जो बहुत ही यमी होती है, बहुत, और उसके साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। आप इसे ब्रेकफास्ट में खाइए, इवनिंग स्नैक्स में खाइए, चाय के साथ, ये बहुत अमेजिंग लगते हैं। इवन अगर आप डाइटिंग पे हैं तो भी इसको ज़रूर खा सकते हैं। आज की रेसिपी है oatsbesancheela। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ सबसे पहले मैंने एक मिक्सी का जार लिया है और इसमें मैं Oats डालूँगी। तो हमें मिक्स, इसको पेस्ट बनाना है Oats को, तो इसलिए मैं इसको मिक्सी में डाल रही हूँ। मैंने यहाँ लगभग तीन बड़े चम्मच के करीब Oats लिए हैं और इसको मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसमें इसका इसका पेस्ट बना लूँगी। तो ये देखिए, मैंने यहाँ लगभग आधा कप के करीब पानी डाल दिया होगा और पानी अगर ज़्यादा भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें हमें बेसन ऐड करना है बाद में, तो ये इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पानी ऐड करके मैं इसे बंद कर रही हूँ और इसको मैं पीस लेती हूँ। तो यहाँ मैंने अपने Oats को पीस लिया है। ये देखिए, ये बिल्कुल ऐसा लिक्विड फॉर्म में ही हमें चाहिए। ये देखिए, बिल्कुल ऐसा। तो अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। मैं यहाँ, मैंने यहाँ एक बोल लिया है और इसमें मैं जो हमने अभी Oats का पेस्ट बनाया है उसको मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए, और इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी बेसन। तो यहाँ लगभग मैं दो बड़े चम्मच के करीब बेसन ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, ये गया दो। और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी विस्क की हेल्प से। ये देखिए, तो हमें इसमें बिल्कुल लम्स नहीं चाहिए, अच्छे से आप इसे मिक्स कर लीजिएगा। ये देखिए, अगर थोड़े बहुत लम्स रह भी जाते हैं तो कोई इशू नहीं है। हमें इसमें सब्जियां ऐड करनी है और एट लास्ट इसका चीला बनाना है तो वो कुछ ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। अब हम कुछ सब्जियां डालेंगे। जैसे यहाँ मैंने पत्ता गोभी ली है लगभग तीन बड़े चम्मच के करीब, इसको मैंने फाइनली चॉप किया है। एक प्याज लिया है, इसको भी बारीक चॉप कर लिया है। दो हरी मिर्च लिया है बारीक चॉप की हुई। ये फूल गोभी है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो आप ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें। और इसके साथ एक टमाटर मैंने चॉप कर लिया है। तो आप यहाँ अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, ये बिल्कुल आपके ऊपर है। तो यहाँ मैं सबसे पहले इसमें पत्ता गोभी ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, पत्ता गोभी मुझे इसमें बहुत पसंद है, इसलिए मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड कर रही हूँ, आप कम भी कर सकते हैं। इसके साथ मैंने इसमें प्याज ऐड किया है और यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ हरी मिर्च। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल ही स्किप कर दीजिए। यहाँ मैंने ऐड की फूल गोभी अपनी कद्दूकस की हुई और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो सब्जियां हैं वो आप कोई इसमें से कुछ भी स्किप भी कर सकते हैं और कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जैसे आप इसमें कैप्सिकम, कैरेट्स, इवन आप इसमें स्पिनच भी ऐड कर सकते हैं, ये बिल्कुल आपके ऊपर है। यहाँ मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए, अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अब आ रही है इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करने की ताकि ये और फ्लेवरफुल हो जाए। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ red chilli powder. ये देखिए, आपने Green chilli ऐड की है तो आप रेड चिली स्किप कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा नहीं पसंद है, बट मैं दोनों ऐड कर रही हूँ। और यहाँ मैं लगभग दो चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, बस हल्के से कलर के लिए। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गरम मसाला, छोटा आधा वन फोर्थ टीस्पून के करीब। और इसके साथ मैंने ऐड किया Salt, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें Salt ऐड करें। और इसके साथ ही Chaat masala, ताकि बहुत अच्छा चटपटा सा फ्लेवर आए हमारे चीले में। इसके साथ ऐड कर रही हूँ मैं भुना हुआ जीरा पाउडर और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, आप यहाँ पे लेमन जूस ऐड कर सकते हैं, आमचूर पाउडर ऐड कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल आपके ऊपर है, बट मैं स्किप कर रही हूँ, मैंने इसमें कुछ ऐड नहीं किया है। ये देखिए, और अगर आप चाहें तो जहाँ हमने Oats को ग्राइंड किया था पानी के साथ, आप उसकी जगह कर्ड का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे टेस्ट और फ्लेवर्स और एनहांस हो जाएंगे। इसको मैं लगभग पाँच मिनट का रेस्ट दूंगी और पाँच मिनट के रेस्ट देने के बाद इसको मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और ये देखिए, और अब चलते हैं अपना चीला बनाने के प्रोसेस में। यहाँ मैंने एक पैन लिया है, मैं यहाँ नॉन स्टिक पैन का यूज़ कर रही हूँ और उसको Butter से ग्रीस कर दूँगी, थोड़ा Butter लगा दूँगी ताकि फ्लेवर्स अच्छे आएँ। आप यहाँ ऑयल या घी किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ ऑलिव ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जब तो Butter, Butter जो है तो हमारा थोड़ा सा हीट हो जाएगा, इसके बाद हम अपना चीला का बैटर रखेंगे। तो मैं यहाँ सिर्फ एक से दो चम्मच ही डाल रही हूँ अपने जिस साइज़ के मुझे चीले चाहिए। मैंने सिर्फ एक चम्मच बैटर यूज़ किया है। और ये देखिए, इसको मैं थोड़ा सा फैला के राउंड शेप या जो भी शेप आप देना चाहें उस शेप का करके और इसको बना सकते हैं। इसको मैं अच्छे से फैला दूंगी, ज़्यादा मोटा मत रखिएगा वरना ये कच-, अंदर से कच्चा रह जाएगा, और थोड़ा इसको पतला पतला ही रखिएगा। ये देखिए, एक बार में मैं यहाँ चार से पाँच चीला बना दूंगी। आप इसको बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं, ये बिल्कुल आपके ऊपर है, बट मैं छोटे-छोटे बनाना प्रेफर करती हूँ। और इसी तरह मैं सारे चीले जो है वो बना लूँगी। तो यहाँ मैंने अपने चार चीले एक बार में बना लिए हैं और इसको अच्छे से एक साइड से पकने देंगे तभी हम पलटेंगे, वरना ये टूट जाते हैं, क्योंकि हमने इसमें काफ़ी सारी वेजिटेबल्स डाली हैं और बैट जो Oats और Besan है वो थोड़ा कम है ताकि ये फुल ऑफ वेजिटेबल रहे। तो इसको जब ये ऊपर से ड्राई होने लगे और थोड़े-थोड़े से छेद से दिखने लगे तब आप इसको पलटिएगा। और पलटने से पहले मैं इस पर थोड़ा सा Butter लगा रही हूँ, आप इसे स्किप भी कर सकती हैं, बिना Butter के भी बन जाएगा, बट मैं थोड़ा सा लगा रही हूँ। और इसको मैं अब पलट दूँगी। तो जब ध्यान रखिएगा अच्छे से थोड़ा सा कुक हो जाए उसके बाद ही इसको पलटिएगा। ये देखिए, ये आराम से पलट गए हैं और टूटे भी नहीं हैं और इसमें कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। यहाँ एक एक करके मैं अपने सारे चीलों को पलट दूँगी। ये देखिए कितना कलरफुल लग रहा है ये। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं, बहुत सॉफ्ट, ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही यमी लगते हैं। तो यहाँ मैंने अपने सारे चीलों को पलट दिया है और यहाँ मैं इसको दूसरी साइड से भी अच्छे से कुक करूँगी। थोड़ा दबाते हुए, इसको थोड़ा सा प्रेस करते हुए ही कुक करिएगा ताकि अंदर से अच्छे से कुक हो जाए। ये देखिए बिल्कुल ऐसे कैसे मैं दबाते हुए कुक कर रही हूँ और इसको मैं थोड़ा देर तक पकने दूँगी। ये देखिए मैं इसको दबा रही हूँ एक बार और ताकि अच्छे से ये कुक हो जाए। और ध्यान रखिएगा फ्लेम बिल्कुल हाई मत रखिएगा, मीडियम रखिएगा और मीडियम फ्लेम पे ही इसको कुक करिएगा। तो ये देखिए मैंने पलटा और इस पे कितना बढ़िया कलर आया है। और अगर आप इसका टेस्ट और बढ़िया चाहते हैं तो उतारने से पहले फ्लेम हाई करके इसको ऊपर से हल्का सा क्रिस्प क्रिस्प कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, ऊपर से ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा और बहुत खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। तो बस हमारे चीले जो हैं वो बनके बिल्कुल रेडी हैं। हम इसको एक एक करके उतार लेते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं ये, इतने क्यूट से, और खाने में तो ये बहुत ही अमेजिंग होते हैं। तो चीले तो बनके रेडी हैं, ये देखिए। तो अब चलते हैं इसको सर्व करने के प्रोसेस में। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और आप इन्हें बच्चों को टिफ़िन में दीजिएगा या ब्रेकफास्ट में दीजिएगा, बच्चों के लिए बहुत हेल्दी है और सिर्फ बच्चे ही नहीं, ये सबके लिए बहुत हेल्दी है। और मैं इसे ग्रीन चटनी और दही के साथ खाना पसंद करती हूँ। आप इसे केचप के साथ सर्व कर सकते हैं, अपनी पसंद की कोई भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो रेडी है हमारे ब्रेकफास्ट स्पेशल चीला। और ये देखिए कितना कलरफुल और टेम्पटिंग लग रहा है। और अगर आप डाइट कर रहे हैं तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिए, ये बिल्कुल आपके लिए बहुत अच्छी है और बहुत ही यमी है, आपको लगेगा ही नहीं कि आप डाइटिंग पे हैं। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।